लौंग और तुलसी का पत्ता हनुमान जी को बहुत अधिक प्रिय है और इसका उपाय हनुमान जन्मोत्सव के दिन, पूर्णिमा के दिन चमत्कार करता है। आप सभी को मंगलवारी hanumanjayanti के दिन आप सभी को पूर्णमासी है, अद्भुत दिन है, अद्भुत संयोग है, इस दिन को छोड़ना नहीं है। इस दिन का चमत्कार खुली आंखों से देखना है तो कुछ ना कुछ उपाय विशेष रूप से करने का प्रयत्न करें। नौकरी, विवाह, धन संपदा, रोग, कर्ज भारी आपको परेशान कर रहा है ना, किसी न किसी स्वरूप में आप जीवन में हार गए हैं तो आप सभी को इस चमत्कारी दिन को छोड़ना नहीं है। कैसे करना है, कब करना है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहला उपाय तो आपको जो है लौंग और जो है तुलसी पत्ते का बाद में बताऊंगी। जो गुरुजी का घर के दरवाजे पर रखने वाला उपाय है वह आपको शक्तिशाली उपाय बताना चाहूँगी, जो कि पूर्णमासी के दिन किया जाता है। गुरुजी कहते हैं अपने ऊपर से 21 बार आप सभी को उतारा कर लेना है। यह उपाय आपको अपने घर के दरवाजे पर जो है एक पीपल का पत्ता लेना है और उसके ऊपर चंद्रमा जो है संबंध रखता है, चावल वह रख देने हैं। और माता लक्ष्मी को यह प्रिय है तो, और पीपल का पत्ता आप जानते होंगे देवी लक्ष्मी से संबंध रखता है। एक पीपल का पत्ता 100 ब्राह्मणों की साक्षी कराता है, ऐसा मेरे गुरुजी कहते हैं। तो आप सभी को लेना है एक पीपल का पत्ता। पीपल का पत्ता तोड़ सकते हैं, कोई दोष नहीं है। रोगग्रस्त जो भी व्यक्ति है, बीमारी से परेशान है, दवाई खाकर दिन की शुरुआत होती है, कर्ज हो रहा है, पढ़ाई में मन नहीं लगता, या जो विवाह की समस्या, संतान उत्पत्ति में समस्या, सभी के लिए उपाय किया जा सकता है। पीपल के पत्ते में आपको लेना है थोड़ा सा चावल, बहुत ज़्यादा चावल नहीं लीजिएगा, बिखर जाएंगे। साथ ही आप सभी जो है जो पीपल का पत्ता लेंगे वह थोड़ा सा टाइट अर्थात करला पत्ता, कठोर पत्ता लेना है। गुरुजी कहते हैं जो व्यक्ति प्रभावित है अपनी परेशानियों से, ठीक है, कोई भी परेशानी हो सभी के लिए किया जा सकता है, उस व्यक्ति के ऊपर से आपको 21 बार पीपल के पत्ते के ऊपर चावल रखकर उतारा कर देना है, ठीक है जी। उतारा करने के बाद आप सभी को सूंघ लेना है, पीपल के पत्ते को नेत्रों से लगा लेना है, मस्तक के लगाकर घर के दरवाजे पर। ऐसा कोई नियम नहीं है कि दाएं तरफ रखे या बाएं तरफ रखे, परंतु आपको पूर्णिमा की रात भर पीपल के पत्ते को घर के दरवाजे पर रखकर छोड़ देना है। छोड़ दिया रखकर उसके बाद आप सभी को सुबह उठना है। पूर्णिमा तिथि के दूसरे दिन आपको उठना है। सुबह स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर वह चावल रखा हुआ पीपल का पत्ता आपको या तो बहती हुई नदी में प्रवाहित कर देना है या किसी मंदिर में नल इत्यादि लगे हैं तो वहाँ पर अपने रोग मुक्ति हो जाए, दुर्घटना मुक्ति हो, संतान प्राप्ति हो, मंगल विवाह हो, रोग कर्ज से मेरे परिवार को मुक्ति मिले, ऐसी प्रार्थना करते हुए आपको प्रवाहित कर देना है। तत्काल ही आप देखेंगे कि आपके जीवन में परिवर्तन हो रहा है, रिश्ते आने लगे हैं, पुत्र प्राप्ति हो रही है, संतान हो रही है, धन संपदा में भी वृद्धि हो रही है और हर तरफ से आपके कार्य बनने लगे हैं। आप स्वयं को ऐसा महसूस करेंगे और काम बनेंगे। विश्वास होगा जहाँ वहाँ मेरे महादेव होंगे। तो प्रथम उपाय आपको करना है। वीडियो में, चैनल में पहले ही वीडियो आ चुके हैं, कई तरह के उपाय उनमें बतलाए गए हैं जो गुरुजी की पिछली कथाओं से संबंध रखते हैं, जो कि मंगलवार, हनुमान जी, पूर्णिमा, और जो है हनुमान जन्मोत्सव से है। गुरुजी की कथाओं में उन्होंने पहले ही कई उपाय बताए हैं, वही आपको बताना समझाना जो है हम सभी पूर्ण रूप से प्रयत्न करते हैं। कोई प्रश्न हो पूछ लीजिएगा। आपका अपना चैनल है, गलत जो है उपाय ना करें, उपाय करें ज़रूर, परंतु इस बात का ध्यान रखें यह साल भर में ही अपने आप में विशेष दिन आता है। तो उसके बाद दूसरा सबसे सरल उपाय आपको करना है, ध्यान से सुनिए कैसे। आप जानते होंगे तुलसी पत्ता मेरे हनुमान जी को प्रिय है, ऐसी मान्यता है। जब वनवास के बाद माता सीता रसोई बनाकर हनुमान जी को भोग लगाई थी ना, तब उन्होंने जो है भोजन वह खिलाई जा रही थी, परंतु हनुमान जी तृप्त नहीं हो रहे थे। फिर उन्होंने जो है माता सीता ने एक तुलसी का पत्ता रख दिया, जिसे खाकर हनुमान जी ऐसे तृप्त हुए कि कई दिनों तक उन्हें भूख नहीं लगी। ऐसी कथा का वर्णन मिलता है। तो वही तुलसी के पत्ते आप सभी को लेने हैं और लौंग लेनी है। ऐसी कोई संख्या निर्धारित नहीं है कि तुलसी के पत्ते आपको कितने लेने हैं, ठीक है जी। तुलसी के पत्ते ले लीजिए और लौंग ले लीजिए। लौंग आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार है, आप कितने लौंग लेना चाहते हैं, परंतु टूटे फूटे खंडित ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें। और साथ ही लाल कच्चा सूत लेना है, अर्थात धागा लेना है। मौली ले सकते हैं जिसे कलावा कहा जाता है, वही मौली आपको लेनी है। अपनी मनोकामना कहते हुए लाल धागा मंगल ग्रह से संबंध रखता है। मंगल ग्रह जो है पिता पुत्र के आपसी विचारों के मतभेद, रक्त संबंधी रोग, क्रोध, मांगलिक दोष के लिए जाना जाता है अगर क्रूर अवस्था में हो तो। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने मनोकामना, मंगल ग्रह की मजबूती, हनुमान जी की शक्ति, बल प्राप्ति के लिए आपको एक लाल कलावा लेना है। घर पर आप सभी को जो है तुलसी का पत्ता उसमें बांधते जाना है। एक लौंग बांधना है, एक तुलसी का पत्ता, एक लौंग, एक तुलसी का पत्ता, इस तरह से आपको माला बना लेनी है लौंग और तुलसी के पत्ते की, ठीक है जी। बना ली। अब इसे लेकर आप सभी चले जाए हनुमान जी के मंदिर में। वहाँ पर सबसे पहले आप चौमुखा अर्थात चार दिशाओं को रिप्रेजेंट करने वाला, धर्म अर्थ काम मोक्ष की प्राप्ति करने वाला चौमुखा दीपक लगा दीजिए। लगा दिया। उसके बाद आपको जो भी आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य है, गुड़, चना, पीले मोदी, मोदक के लड्डू इत्यादि जो भी है, कहने का अर्थ है, आप हनुमान जी के चरणों में समर्पित कर दीजिए। तत्पश्चात आप सभी को क्या करना है कि चौमुखा दीपक प्रज्वलित कर कर भोग लगाने के बाद लौंग और तुलसी के पत्ते का जो आप माला बनाकर ले गए हैं ना, लाल धागे का, अपनी मनोकामना कहते हुए, अपने कष्ट संकट पीड़ा कहते हुए हनुमान जी के गले में आपको धारण करवा देना है। धीरे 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 आप देखेंगे कि सब कार्य स्वतः बन रहे हैं, कष्ट संकट पीड़ा से मुक्ति मिल रही है और यह उपाय आपका फलित हो रहा है। इस उपाय को छोड़िएगा नहीं, यह चमत्कार करता है। लौंग शत्रु बाधा से मुक्ति देता है, कार्य में बल प्रदान करता है और तुलसी का पत्ता हनुमान जी को खूब प्रिय है। तो आप सभी को हनुमान जन्मोत्सव में यह सुंदर माला बनाकर हनुमान जी के गले में धारण करवानी है। हालांकि हनुमान जी को आंकड़े के पत्ते की माला चढ़ाई जाती है, पीपल के पत्ते की माला चढ़ाई जाती है, अलग-अलग जो है मालाओं का प्रमाण मिलता है, उसमें से यह माला सर्वश्रेष्ठ जानी जाती है। तो प्रथम उपाय को करना है। बात कर लेते हैं तीसरे सरल से उपाय की।
जो कि आप सभी को चावल और खीर, गुरुजी कहते हैं पूर्णिमा के दिन आप सभी को ज़रूर से खीर बनानी है। अब यह खीर जो है बूंदी की या जो है साबूदाने की या सिवई की, इन चीज़ों की नहीं, चावल की खीर कच्चे दूध अर्थात जो गौ माता का दूध है उस दूध से आपको खीर बनानी है। खीर बनाकर आपको महादेव के मंदिर में भोग लगाना है, अपने घर के मंदिर में देवी लक्ष्मी को भोग लगाना है, श्री हरि विष्णु को भोग लगाना है, हनुमान जी को भी भोग लगा सकते हैं। भोग लगाने के बाद आप सभी को उसे ग्रहण कर लेना है प्रसाद स्वरूप में। चाहे तो किसी कन्या को भी आप भोग करवा सकते हैं, अर्थात प्रसाद स्वरूप में वितरित कर सकते हैं। यह एक महा उपाय के स्वरूप में जाना जाता है। पूर्णमासी का दिन है, पीपल वृक्ष की पूजा करें, तुलसी माँ की पूजा करें। महादेव के शिवलिंग में आप सभी को चंद्रमौली भगवान का नाम लेकर एक चावल का दाना, एक belpatra समर्पित करना है, शुभ माना जाता है। शाम को चंद्र देवता जब उदित हो, उन्हें आप सभी को जल के लोटे में कच्चा दूध डालकर समर्पित करना चाहिए। यह भी कष्ट, संकट, रोग, पीड़ा इत्यादि से तकलीफ से दूर करता है और परिवार में समृद्धि के लिए माना जाता है। सफ़ेद फूल से महादेव का श्रृंगार, सत्यनारायण और पूर्णमासी की व्रत कथा का श्रवण करना अपने आप में अद्भुत कहा गया है। तो आप सभी को इन सरल से उपायों को करने का प्रयत्न करना चाहिए। निश्चित ही आपका दुर्भाग्य, आपके कष्ट, आपके संकट, पीड़ा का इनसे निदान होगा। हनुमान जी महाराज के मंदिर में चोला चढ़वा सकते हैं, यज्ञोपवीत उन्हें धारण करवाएं, पान का बीड़ा समर्पित करवाएं, आपके भाग्य बदलेंगे। विश्वास है जहां मेरे महादेव हैं। हर हर महादेव, जय श्री राम, जय मेरे बालाजी महाराज।